Shut up and sit down.
जनसंख्या विस्फोट पर निबंध, परिचय। जब कोई भी चीज़ निरंतर रूप से अनियंत्रित तरीके से बढ़ती है तो उसे विस्फोट के रूप में जाना जाता है। जब यह मनुष्यों के संदर्भ में होता है तो इसे जनसंख्या विस्फोट कहा जाता है। मनुष्यों के इतिहास में यह पहली बार हुआ है, जब जनसंख्या पाँच अरब से अधिक हो गई है। सिर्फ़ इतना ही नहीं, स्त्री और पुरुष के लिंगानुपात में भी बहुत बड़ा अंतर है। जनसंख्या विस्फोट के पीछे कारण। जनसंख्या विस्फोट के पीछे विभिन्न कारण हैं, जिनमें से कुछ के बारे में मैंने यहाँ नीचे चर्चा की है। मृत्यु दर में कमी। चिकित्सा क्षेत्र में विकास के कारण मृत्यु दर में कमी देखी गई है। हालाँकि यह कई मायनों में अच्छा है, लेकिन जनसंख्या विस्फोट के पीछे एक बड़ा कारण यह भी है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि मृत्यु दर जितनी कम होगी, जनसंख्या उतनी ही बढ़ेगी। निरक्षरता। निरक्षरता बढ़ती जनसंख्या के पीछे एक और कारण है, क्योंकि भारत एक ऐसा देश है जहाँ 50 प्रतिशत से अधिक आबादी गाँव में रहती है। इसके अलावा यहाँ एक, यह एक ऐसा देश है जहाँ बालिकाओं की हत्या आम है और इस परिदृश्य में बहुत कम लोग हैं जो अपनी बेटी की शिक्षा की देखभाल करते हैं। मैं ये कह सकता हूँ कि कई महिलाएँ आज भी निरक्षर हैं, इसलिए वे परिवार नियोजन के महत्व को नहीं समझती हैं और जन्म नियंत्रण विधियों के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानती हैं। नए सिद्धांतों का अभाव। ऐसे कई देश हैं जहाँ बच्चों के लिए नियम और कानून है, जैसे कि लोगों के एक या दो से अधिक बच्चे नहीं हो सकते। भारत में ऐसा कुछ नहीं है और परिणाम स्वरूप लोग स्वतंत्र हैं और उनके कई बच्चे हैं। कुछ सांस्कृतिक पदानुक्रम। कभी-कभी परिवारों में पाँच बच्चे भी होते हैं क्योंकि हर किसी को एक लड़के की जरूरत होती है। ऐसे में वे हर साल एक बच्चा पैदा करते रहते हैं जब तक कि वह लड़का ना हो। बालिकाओं की हत्या के पीछे यह भी एक बड़ा कारण है। पितृसत्तात्मक समाज ने लड़कों को श्रेष्ठ बनाया है। हालाँकि लड़कों के बारे में कुछ खास नहीं है। आज भी कई क्षेत्रों में सांस्कृतिक विश्वास आज भी जीवित है और यह भी हमारे देश में जनसंख्या विस्फोट के प्रमुख कारणों में से एक है। जनसंख्या विस्फोट की कमियाँ। किसी भी चीज की अधिकता हानिकारक होती है, या तो वह विटामिन और मिनरल्स हो या फिर आबादी। वे समाज में कुछ ऐसा असंतुलन पैदा करते हैं जो कई मायनों में सही नहीं होता है। गरीबी। भारत एक ऐसा देश है जहाँ बड़ी संख्या में गरीबों को देख सकते हैं। जितने अधिक सदस्य एक परिवार में होंगे, उतना ही परिवार को कमाने की आवश्यकता होगी और जब वे चीजों को प्रबंधित करने में विफल होते हैं तो स्वतः ही उन्हें कुछ बुनियादी जरूरतों को पूरा करने में व्यवधान डालता है। इससे गरीबी को बढ़ावा मिलता है। हालाँकि भारत एक विकासशील राष्ट्र है, लेकिन यहाँ कई समान रूप से गरीब है।
बेरोजगारी यह मुख्य समस्याओं में से एक जो आसानी से देखी जा सकती है। आजकल जनसंख्या की तुलना में बहुत कम नौकरियां रह गई है। जब ज्यादा लोग बेरोजगार होंगे तो यह अपने आप गरीबी की ओर ले जाएगा। हर चीज में संतुलन होना चाहिए, तभी समाज में शांति और सद्भाव बना रहता है। अपराध में वृद्धि। हम कह सकते हैं कि गरीबी और बेरोजगारी सीधे अपराध के समानुपाती है। यह साफ है कि जब लोगों के पास पैसा नहीं होगा और इसे कमाने का कोई स्रोत भी नहीं होगा तो निश्चित रूप से वे कुछ नकारात्मक कृत्यों की ओर रुख करेंगे। और आजकल आप आए दिन अखबारों और टीवी में डकैती या लूट की खबरें रोज पढ़ और देख सकते हैं। अपराध की दर दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। निष्कर्ष, जनसंख्या विस्फोट में कई कमियां हैं और इसमें कुछ भी सकारात्मक नहीं है। इसे नियंत्रित करने के लिए हमें एक निश्चित नियम लाना चाहिए। हालांकि केंद्र सरकार द्वारा कई लाभ प्रदान किए जाते हैं, फिर भी कई ऐसे हैं जो इसके बारे में जानते भी नहीं। लोगों में जागरूकता विकसित करने के लिए विभिन्न अभियान चलाया जाना चाहिए।